Welcome to अमेजिंग classes. आप लोग के सामने Jharkhand polytechnic 2008 का क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है, जो आज पार्ट लास्ट है। इससे पहले मैंने 40 क्वेश्चन 1 से 40 तक डिस्कस कर चुका हूँ। आज मैं 41 से 50 तक के क्वेश्चन को डिस्कस करूँगा। इस क्वेश्चन को मैं हिंदी में नहीं लिखा हूँ, लेकिन इसका पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। आप उस लिंक को क्लिक करके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और हिंदी में भी इस क्वेश्चन को देख सकते हैं। और आप सॉल्यूशन को देखें कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं कम समय में, ठीक है। और कंसेप्ट को समझिएगा, क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व कर रहे हैं। और इसी टाइप के क्वेश्चन हमेशा आते रहते हैं। अगर आप चार पाँच साल के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के बना लेते हैं तो आप पॉलिटेक्निक एग्जाम में क्वेश्चन अच्छा से बना लेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का class. If tan theta equal to five by four, then the value of three sin theta plus four cos theta divided by three sin theta minus four cos theta का होल स्क्वायर। तो देखिए, जब भी टेन थीटा है, टेन थीटा क्या लिख सकते हैं, that is sine theta by cos theta. Tan theta क्या लिख सकते हैं, sine theta by cos theta, और इसका क्या वैल्यू दिया फाइव बाई फोर। इसका मतलब साइन थीटा का वैल्यू फाइव होगा, कॉस थीटा का वैल्यू फोर होगा। तो इस इक्वेशन में रखते हैं, ठीक है। थ्री साइन थीटा का वैल्यू कितना है, five plus four cos theta का value four divided by three sine theta का value five minus four into four. तो थ्री फाइव जो फिफ्टीन और six four four sixteen, three five जो फिफ्टीन माइनस सिक्सटीन। तो इससे क्या आ रहा है, अब इसका स्क्वायर करना है, इसका हमको स्क्वायर करना है, स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। तो थर्टी वन इधर आ जाएगा, इधर माइनस वन आ जाएगा। तो माइनस वन का अगर स्क्वायर करेंगे तो वन हो गया, तो थर्टी वन का स्क्वायर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा, थर्टी वन का स्क्वायर, ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है। Two men and seven boys can do a piece of work in four days. Four men and seven boys can do the same work in three days. Then the number of days a boy takes to complete the work. मान लीजिए कि दो आदमी है, दो आदमी है और सात बॉय है, वो दोनों दोनों मिल के दोनों मिल के इतना दो आदमी या चार लड़का मिल के किसी काम को चार दिन में करता है। उसी काम को चार आदमी और चार लड़का मिल के तीन दिन में करता है। तो इससे मैन और बॉय में रिलेशन आ जाएगा। तो फोर टू जो eight M plus twenty eight B equal to twelve M plus twelve B. इसको माइनस करेंगे तो एम इधर चल जाएगा तो एम को एज इधर रख देते हैं तो फोर एम और इधर करेंगे तो सोलह बी, ठीक है। तो one man equal to four B relation आ गया, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए कि ये बॉय इस काम को कितना देर में करेगा, तो ये क्या है, एक तरह से टोटल वर्क है। क्या है, टोटल वर्क बोलते हैं इसको, टोटल वर्क बोलेंगे, ठीक है। तो टोटल वर्क मान लीजिए कि इसको लेते हैं तो फोर मैन, तो फोर एक मैन यानी कि चार लेंगे तो सोलह हो जाएगा, सोलह सोलह boy plus four boy into three, total work हो गया। तो कितना हो गया, बीस बॉय इंटू थ्री, यानी कि साठ दिन कोई लड़का इस काम को करेगा तो कंप्लीट कर देगा, यानी कि साठ दिन बॉय, एक बॉय तो साठ दिन लगेगा। तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। In examination one marks is awarded for every correct answer, मतलब एक मार्क्स अगर एक क्वेश्चन आप सही करेंगे तो उसके लिए एक मार्क्स दिया जाएगा, और अगर while one fourth marks is deducted for every wrong answer, अगर आप एक क्वेश्चन गलत करेंगे तो उसका वन फोर्थ मार्क्स डिक्रीज हो जाएगा, मतलब कम हो जाएगा, नेगेटिव में चला जाएगा, वन फोर्थ नेगेटिव है। If a student got ninety marks by answering एक सौ बीस question then how many question did answer, ठीक है। तो इसको कॉमन सिंपल से चेंज है, मान लीजिए कोई ऑप्शन ऑप्शन वन लेते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन मतलब उसका नाइन्टी सिक्स मार्क्स आ रहा है, लेकिन टोटल क्वेश्चन 120 था तो 96 अटेम्प्ट 96 मार आ रहा है, मार्क्स आ रहा है, माने कितना इतना सही कर रहा है, 96 96, मान लीजिए कि 96, इन 96 क्या है, करेक्टली आंसर क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो 96 आंसर क्या मतलब कितना गलत किया होगा, तो चार चौबीस, चौबीस क्वेश्चन में गलत किया है, यानी कि वन फोर्थ है, यानी कि छः मार्क्स इसका डिडक्शन हो जा रहा है, छः मार्क्स डिडक्शन हो जा रहा है, यानी कि नाइन्टी में छः मार्क्स डिडक्शन हो जा रहा है, यानी कि नाइन्टी मार्क्स आ रहा है, यानी कि ऑप्शन 96 क्वेश्चन अगर अगर सही करेगा तो उसका मार्क्स 90 आ रहा है, यानी कि 96 ऑप्शन जो है करेक्ट है। पहले ऑप्शन ही हिट एंड ट्रायल मेथड से सेटिस्फाई हो गया। आप इसी तरह सभी ऑप्शन को चेक कर लेंगे। अगर इसमें तो अच्छा हुआ कि ऑप्शन ए में आपका करेक्ट आंसर आ गया, अगर ऑप्शन ए में नहीं आता तो ऑप्शन बी चेक करते, ऑप्शन बी नहीं आता तो ऑप्शन सी करते, ऑप्शन सी नहीं आता तो ऑप्शन डी चेक करते। इसी तरह आप चेक कर सकते हैं, या तो आप सिंपल अल्टरनेट भी चेक कर सकते हैं। मान लीजिए ए नहीं आया तो आप सी चेक कर सकते हैं, सी नहीं आया तो बी चेक कर सकते हैं, बी नहीं आया तो डी, मान किसी को भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। Next question, if x equal to A sine theta और y equal to B tan theta, तो देखिए एक्स है तो एक्स को स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे, x square equal to A square sine square theta. उसी तरह क्या करेंगे, y square equal to B square tan square theta. तो क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर की जगह पे हम A square by sine square रखेंगे, तो मान लीजिए A square, A square as it is रख दीजिए, या तो क्या करते हैं देखिए आप सिंपली इसको one by sine square theta कर दीजिए, A square by X square हो गया। उसी तरह क्या करेंगे, one by tan square theta को क्या लिख सकते हैं, B square by Y square. तो ए बाई एक्स स्क्वायर को लिखेंगे one by sine square theta और B square by Y square लिखेंगे one by tan square theta. इसको अगर एलसीएम करेंगे तो टेन को क्या लिख सकते हैं, साइन बाई कॉस, तो कॉस ऊपर चला जाएगा। तो साइन अगर साइन स्क्वायर थीटा अगर एलसीएम हो गया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन, यहाँ पर ठीक है, तो साइन तो वन माइनस यहाँ साइन है तो वन माइनस वन कॉस चला जाएगा तो one minus cos square theta. आपको पता है कि one plus one plus sine square equal to cos square sine square theta होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं वन माइनस कॉस स्क्वायर को साइन स्क्वायर थीटा और नीचे भी साइन स्क्वायर थीटा कट जाएगा वन। तो इसका आंसर जो है, इस सिंप्लीफिकेशन करने के बाद इसका आंसर ए आ रहा है, ठीक है, sorry option B one answer आ रहा है। तो आपने देखा अब A square by X square चाहिए हमको, तो इसी इक्वेशन से हम इसको स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे, उसी तरह इसको भी स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे और बी स्क्वायर बाई वाई का वैल्यू निकाल लेंगे और A square by X square का वैल्यू निकाल के इसमें पुट कर देंगे, तो उसको सॉल्व करने के बाद वन आंसर आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी फाइव देखिए, side of two similar side of side of side of two similar triangles are in the ratio. मान लीजिए जब भी सिमिलर ट्रायंगल का साइड दिया रहेगा तो एरिया ऑफ ट्रायंगल हम कैसे निकालेंगे, एरिया ऑफ ट्रायंगल जैसे side of two similar triangle in the ratio, इतना साइड दिया है तो area of triangle in the ratio, area क्या होगा, ठीक है। तो एरिया के लिए क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए एरिया चाहिए तो एरिया जो भी होता है साइड का स्क्वायर होता है। एरिया मान लीजिए एरिया चाहिए, एरिया ऑफ ट्रायंगल मान लीजिए ए बी सी है और area of triangle D E F है, तो दोनों का साइड का जो स्क्वायर हो जाता है, साइड का इसको ए बी लिए तो इसको लेते हैं डी, साइड का स्क्वायर हो जाता है। तो side of two similar triangle on the ratio, side दिया हुआ है तो जब साइड दिया तो एरिया पूछा है तो साइड का स्क्वायर कर देंगे, यानी कि three by seven, three by seven का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, nine by forty nine, nine by forty nine जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। ये बहुत ही क्वेश्चन, ये बहुत क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है हर एग्जाम, चाहे एसएससी हो चाहे रेलवे हो चाहे कॉम्पि-, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, ये वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट रिलेशन हो जाता है इससे कि area of triangle equal to side of square, ठीक है। देखिए next question, the arithmetic mean of set of forty values is sixty five. मान लीजिए कोई साठ को नंबर है उसका मीन जो है सिक्सटी फाइव है, ठीक है। मीन मन मान लीजिए कि अगर एवरेज निकालेंगे तो सिक्सटी फाइव आएगा। इफ फोर्टी वैल्यूज इंक्रीज, मैं चालीसों का वैल्यू अगर हम प्लस फाइव से इंक्रीज कर देते हैं, प्लस फाइव से अगर हम इंक्रीज कर देते हैं तो then the mean of new set, तो मीन पे क्या फर्क पड़ेगा, सबका पाँच वैल्यू बढ़ जाएगा, क्योंकि अगर सभी को हम पाँच पाँच बढ़ाते हैं तो मीन भी पाँच बढ़ेगा। इसका मतलब sixty five plus five that is seventy. Option B जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
Next question, the sum of deviation of variable value three four six seven eight twelve from the mean. अब इससे क्या, सबसे पहले इसका मीन निकालते हैं। मीन निकालते हैं three plus four plus seven plus six plus eight plus fourteen divided by क्या वो नंबर है, एक दो तीन चार पाँच छः छः। तो समेशन ऑफ नंबर बाई जितना नंबर ऑफ टर्म है, तो फोर्टी टू आएगा सम करने के बाद सिक्स आएगा, तो इसका मीन जो होगा सेवन होगा। डेविएशन क्या होता है कि डेविएशन अगर मीन है और इंडिविजुअल वैल्यू का जो डिफरेंस होता है उसका सम होता है। Mean minus individual value, mean और इंडिविजुअल वैल्यू का डिफरेंस का सम जो होता है उसी को बोलते हैं डेविएशन। ठीक है, तो seven minus three plus seven minus four plus seven minus six plus seven minus seven plus seven minus eight plus seven minus fourteen, तो क्या हो जाएगा four plus three plus one plus zero plus minus one minus seven, सात चार तीन सात सात जीरो जीरो, यानी कि जीरो इसका सम ऑफ डेविएशन आ जाएगा। तो जीरो इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी जो इसका right. The value of tan one degree, tan two degree, tan three degree, tan four. अब देखिए, इसे मान लीजिए टेन वन लेते हैं, टेन वन डिग्री और टेन एट्टी नाइन डिग्री लेते हैं, तो टेन एट्टी को हम क्या लिख सकते हैं, कॉट वन लिख सकते हैं कि नाइन्टी, इसको क्या कहते हैं टेन वन डिग्री और cot nine, tan ninety minus one, tan ninety minus one क्या लिख सकते हैं, टेन नाइन्टी माइनस वन को क्या लिख सकते हैं, तो क्या हो जाएगा टेन कॉट वन हो जाएगा। इसको क्या लिख सकते हैं टेन वन और कॉट वन को वन बाई टेन वन यानी कि वन हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह टेन वन और कॉट वन को वन बाई टेन वन हो जाएगा। उसी तरह क्या होगा कि टेन टू जो होगा, tan two degree tan eighty eight equal to one होगा। उसी तरह चलते जाएगा चलते जाएगा, लास्ट में क्या आ जाएगा टेन फोर्टी फोर और इधर से टेन फोर्टी सिक्स, इसका भी वन हो जाएगा, बीच में खाली बचेगा टेन फोर्टी फाइव, बाकी सब का मल्टीप्लिकेशन वन हो जाएगा और टेन फोर्टी फाइव बचेगा जिसका वन होता है, तो इसका मतलब ये आंसर जो है वन ही आएगा। टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू भी वन ही होता है, तो ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखते हैं। A quadratic polynomial whose one zero is, मान लीजिए वन जीरो यानी कि alpha equal to minus five है, ठीक है, one zero, the product of zeros is, माने अल्फा और बीटा जो होगा वो जीरो होगा, या इसका मतलब क्या होगा, जो दूसरा होगा वो जीरो होगा। इसको क्या लिख सकते हैं, x square minus b by a x plus c by a लिखते हैं, equal to zero quadratic equation. तो ये क्या होता है, बी माइनस ए क्या होता है, sum of, sum of roots, तो सम ऑफ रूट क्या है, अल्फा प्लस बीटा, माने sum of minus five, x square minus five यानी कि एज इट इज़ पहले से माइनस है, minus minus plus plus five x, और प्रोडक्ट तो जीरो ही है तो जीरो हो गया, यानी कि x square plus five x इसका इक्वेशन हो जाएगा, क्वाड्रिक इक्वेशन। तो x square plus five x इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर है। देखिए the value of m so that four x square minus six x minus m is divisible by x minus three is exact divisor of. अब एक्स माइनस थ्री है, एक्स माइनस थ्री को हम जीरो से इक्वेट करेंगे तो एक्स इक्वल टू थ्री होगा, तो थ्री का जो वैल्यू है इस इक्वेशन में पुट कर दीजिए तो एम का वैल्यू निकल जाएगा, जीरो से इक्वेट कर देना। मान लीजिए फोर हो गया, अब थ्री का स्क्वायर करें, minus six into three minus m equal to zero, तीन तीन का नौ, नौ चौक छत्तीस, माइनस चौथी अठारह, minus m equal to zero, तो अठारह, अठारह में छत्तीस गया तो अठारह माइनस एम, इसका मतलब एम इक्वल टू अठारह होना चाहिए, लेकिन ऑप्शन में एम इक्वल टू अठारह नहीं है, या तो ऑप्शन गलत दिया हो या तो क्वेश्चन गलत हो। मान लीजिए क्वेश्चन अगर three x square minus six x minus m होता तो तीन तिरका नौ, नौ तिया सत्ताईस माइनस अठारह minus m equal to zero, ठीक है, तो यह नाइन हो जाता है, एम इक्वल टू जीरो, यानी कि एम इक्वल टू नाइन होता। अगर क्वेश्चन में थ्री फोर के जगह थ्री होता, ये फोर के जगह थ्री होता तब आंसर नाइन आता, लेकिन अगर क्वेश्चन यही रहता तो एटीन आता, जो ऑप्शन नहीं मिलता। तो मान के चलते हैं हम कि थ्री की जगह फोर की जगह थ्री है तो ऑप्शन नाइन जो है करेक्ट आंसर होगा। तो आपने देखा कि Jharkhand polytechnic का मैं 2018 का भी क्वेश्चन पूरा कंप्लीट कर चुका हूँ 50 तक, और 17 का भी मैं कंप्लीट कर चुका हूँ। अब मैं 2019 का क्वेश्चन लेके आऊँगा, और 17 और 18 अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके 17 और 18 Jharkhand polytechnic 2017-18 का मैं पूरा 50-50 क्वेश्चन डिस्कस करा चुका हूँ, और आप लोग नहीं देखे हैं तो आप देखिए और दोस्तों में शेयर करिए ताकि दोस्त भी, दोस्त लोग भी सीखें, कंसेप्ट को सीखें और पॉलिटेक्निक एग्जाम में सही से क्वेश्चन को सॉल्व करें और अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में जाएं और वहाँ से पॉलिटेक्निक करें। मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो से अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, bell icon दबाना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो का notification आप तक पहुँचे। और आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram group और चैनल का लिंक दिया हुआ, उस लिंक पर क्लिक कीजिए और ग्रुप और चैनल से आप ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर आप प्लेलिस्ट, सब प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अगर आप जिसका प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट खोलना चाहते हैं उस प्लेलिस्ट में जाइए, उस लिंक को क्लिक कीजिए तो आपका पूरा प्लेलिस्ट खुल जाएगा और आप जो वीडियो देखना चाहते हैं उस वीडियो को देख सकते हैं। Thank you.